तो आप लोग हमसे बार बार पूछ रहे थे कि सर हम यूपी टेट की तैयारी कैसे करें। तो मित्रों, मार्केट में से हज़ारों बुक में से सबसे चुनिंदा बुक आप लोगों के लिए चुनकर लाए हैं चक्षु प्रकाशन की यूपी टेट की। एक बुक की मित्रों खासियत ये होनी चाहिए कि अगर आप लोगों के सामने वो प्रेजेंट किया जाए तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आए। तो चक्षु प्रकाशन का बुक मित्रों उसी लिए आप लोगों के लिए बनाया ही गया। स्पेशली इसमें तीन हज़ार अध्यायवार महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, साथ में दो सॉल्व पेपर हैं, नवीन पैटर्न पर आधारित हैं। चक्षु प्रकाशन मित्रों जो है एस आर आर पब्लिकेशन की बुक है। अगर मित्रों ये बुक खरीदने में आपको जरा सा भी परेशानी हो रही है तो आप लोग इस व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप करके अपनी समस्या का समाधान तुरंत पा सकते हैं। जो यूपी टेट का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मित्रों पाठ्यक्रम को डिजाइन किया गया है। कम समय में आप लोग 130 प्लस आसानी से गेन सक कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक को मैंने मित्रों बहुत ही गहनता से अध्ययन किया है। मुझे खुद रियलाइज हुआ कि आप लोग कम समय में इसको पढ़कर अच्छे नंबर पा सकते हैं यूपी टेट में। और साथ में मित्रों आप लोगों के लिए सीरीज भी अवेलेबल हो चुकी है सभी सब्जेक्ट के, English के भी, बाल विकास एवं शिक्षा विधियों से, गणित के भी, हिंदी के भी, पर्यावरण अध्ययन के भी, संस्कृत के भी, और आपके प्राथमिक स्तर का मित्रों जो है इसका Practice Set भी मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। अगर आप लोग ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसके माध्यम से आप लोग ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को सबसे अलग रख सकते हैं। तो जाइए तुरंत आप लोग मित्रों इस बुक को परचेज कीजिए। हे गाइज नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फॉर स्टडी पर। आप सभी को गोवर्धन पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फॉर स्टडी के माध्यम से। तो आज की कुछ बिग अपडेट है आप सभी मित्रों के लिए। सभी BSA से रिक्त पदों का ब्यौरा, बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए महामंथन होने जा रहा है मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री जी के बीच में। इसमें आपके आरक्षण मुद्दे से लेकर सभी वार्ता होगी, जितने भी महत्वपूर्ण पेज फंसे हुए हैं अभी तक। जूनियर शिक्षक भर्ती में खेला हो गया है, क्या खेला हुआ इसके बारे में महत्वपूर्ण अपडेट है। यूपीएसआई एग्जाम तीन दिसंबर, तीन दिसंबर को किसका एग्जाम होने जा रहा है इसके बारे में महत्वपूर्ण अपडेट है। इन सभी खबरों के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी दी जाएगी। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल एग्जाम अड्डा फॉर स्टडी सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती जुड़ी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है।
साथियों, ये पिक हमारे पास आई है एस पर, जो बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए एक केंद्र बिंदु बन चुका है लखनऊ में, जहां पर विपक्षी पार्टी के बड़े-बड़े नेता पहुंच रहे हैं, लेकिन वर्तमान में जो सरकार है उनके कोई भी नुमाइंदे वहां पर पहुंचने के लिए तैयार नहीं हैं, या कहें मित्रों जाने के लिए वो लोग तैयार नहीं हैं। क्या ऐसा कर दिया है हमारे बाईस हज़ार सीट वाले भाई बहन कि उनके पास उनकी व्यथा सुनने वाला कोई नहीं है। इस जो बेरोजगारी के दौर में साथ में कल दीपावली में भी कोई भी उनके पास नहीं पहुंचा। उन्होंने हमारे पास फुटेज भेजा है कि सर अपने चैनल के माध्यम से ये सभी खबरें आप दिखाइए, किस तरीके से हम लोग घर पर अपने परिवार के बीच में ना रहकर दिवाली ना मनाकर हम एस सी आर टी पर अभी भी जमे हुए हैं बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए। तो ये देखिए मित्रों, ये हैं आलोक सिंह जी। तो जो हमारे कर्मठ भाई बहन हैं लगातार एस सी आर टी पर जमे हुए अपनी मांगों को लेकर, अटूट मांगों को लेकर। जब सुप्रीम कोर्ट का एक स्पेशल वर्डिक्ट है कि एक लाख सैंतीस हज़ार पदों को दो क्रमागत भर्तियों में पूर्ण रूप से भर दिया जाए, तब माननीय योगी जी की जो सरकार है ऐसा क्यों नहीं कर रही है? इसके पीछे क्या रीज़न है? ये तो मित्रों अब समय ही बताएगा। अब समय भी वर्तमान सरकार के पास नहीं रह गया है। अब इनको भी जल्द से जल्द इस जो मुद्दे हैं बाईस हज़ार सीटों को लेकर सॉर्ट आउट करना चाहिए। और जो हमारे भाई बहन लगभग 140 दिनों से अनवरत धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, इनके जो प्यारे प्यारे जो चेहरे हैं उन पर मुस्कान लाना चाहिए। नहीं तो ये जो चेहरे हैं ये आपका खटिया कर खड़ी कर देंगे 2022 में। आप अगर सोच रहे हैं कि ये बाईस हज़ार नहीं है और साथ में जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले हमारे भाई बहन हैं वो भी समझिए साथ में हैं। अगर नई प्राथमिक शिक्षक भी भर्ती भी नहीं आती है और साथ में बाईस हज़ार सीटें नहीं जोड़ी जाती हैं तो विनाश काले विपरीत बुद्धि वाला जो मुहावरा है वो सरकार के ऊपर एकदम सटीक बैठ रहा है। 2022 समीप है। अभी आप लोगों ने देखा है हिमाचल प्रदेश में बुरी तरीके से ये लोग चुनाव हारे हैं। मध्य प्रदेश की बात की जाए उपचुनाव हुए हैं, राजस्थान में उपचुनाव हुए, सब जगह लगभग जो वर्तमान की उत्तर प्रदेश में पार्टी है, सत्ताधीन पार्टी है, किस तरीके से आ रही है। उसके बाद एकाएक मित्रों इन्होंने पेट्रोल और डीजल के दाम कम कर दिए हैं। आप लोग समझ सकते हैं ये सब हार का एक वो है। अगर यही हार आपके उत्तर प्रदेश मिलती है, जो आपका डीजल पेट्रोल नब्बे रुपया है वो आपके आकर साठ पैंसठ पे हो जाए, पैंतीस रुपये कम से कम घटने जा रहे हैं अगर आप लोग यूपी में इनको परास्त करते हैं।
तो अब बात करते हैं कि कब माननीय मुख्यमंत्री जी और शिक्षा मंत्री जी की मीटिंग होने जा रही है। तो इसके बारे में हमारे पास एकदम विश्वसनीय सूत्रों के हवाले से खबर है, दीपावली के बाद आपके मंडे या ट्यूसडे में कभी भी अहम बैठक हो सकती है बाईस हज़ार सीटों को लेकर, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। अब देखना है इस जो मीटिंग में है, क्या गुल खिलाते हैं जो माननीय मंत्री जी हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी हैं। और दूसरी तरफ मित्रों, दिवाली पर्व पर भी जारी रहा रोजगार आंदोलन। रोजगार की मांग को लेकर युवा मंच का प्रदर्शन बृहस्पतिवार को पैंसठवें दिन भी जारी रहा। दीपावली पर भी युवाएँ युवाओं ने नारेबाजी और प्रदर्शन करते रहे। युवा मंच पदाधिकारियों ने कहा कि जब योगी और मोदी सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए दस्तावेजों के आधार पर यूनेस्को द्वारा जारी रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश में बेसिक में लगभग साढ़े तीन लाख पद खाली हैं, शिक्षकों के पद रिक्त हैं, तब इन्हें भरने के बजाय प्राथमिक विद्यालयों में रिकॉर्ड नियुक्ति की प्रोपगेंडा किया जा रहा है। मित्रों, प्रोपगेंडा, मित्रों, जो वर्तमान की सरकार प्रोपगेंडा ही करती है, यहाँ पर मीडियाबाजी ज़्यादा होती है। जो मीडिया है, जो हमारी न्यूज़ चैनल है, इसको एकदम उन्होंने हैक कर लिया है, अपने मुट्ठी में जकड़ लिया है। अगर कोई भी संस्थान मीडिया की बोलती है, उनकी बोलती बंद कर दी जाती है, वहाँ पर छापे पड़ जाते हैं, इनकम टैक्स के छापे पड़ जाते हैं। जैसा आप लोगों ने भारत समाचार पर देखा, भारत समाचार ऐसा विश्वसनीय समाचार है जो एक आम जनमानस का समाचार है, न्यूज़ चैनल है, उस पर आप लोग बिलीव कर सकते हैं। लेकिन जब वो आम जनमानस का खबर उठाता है तो यही जो वर्तमान की सरकार है, केंद्र में बैठी हुई है और उत्तर प्रदेश में बैठी हुई है, ये तुरंत वहाँ पर IT की रेड पड़वा देती है। शिक्षा मित्रों के समायोजन से रिक्त हुए सभी शिक्षक पदों को भी अभी तक भरा नहीं गया है। यानी मित्रों, वही बाईस हज़ार सीटों की सब जगह ताक पे है। रिक्त पदों की मांगी सत्यापन रिपोर्ट। अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायता सहायक अध्यापकों के 1504 व प्रधानाध्यापकों के 390 पदों पर भर्ती के लिए रिक्त पदों का सत्यापन रिपोर्ट मांगी गई है। परीक्षा नियामक पदाधिकारी कार्यालय ने 17 अक्टूबर को अठारह सौ चौरानवे पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा कराई थी। आपत्तियों का निस्तारण करते हुए 12 नवंबर तक परिणाम घोषित होना है। इस बीच बेसिक शिक्षा विभाग ने तैनाती की तैयारियाँ शुरू कर दी है। अपर शिक्षा निदेशक बेसिक ललिता प्रदीप ने सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को बुधवार को पत्र भेजकर एक सप्ताह में रिपोर्ट भेजने का निर्देश दिया। BSA से कहा गया कि रिक्तियों के सापेक्ष निर्धारित प्रारूप में अधियाचन का विद्यालयवार, वर्गवार, आरक्षणवार और विषयवार सृजित पदों का अपने कार्यालय और संस्था में उपलब्ध अभिलेखों से मिलान करते हुए रिक्तियों का फिर से परीक्षण कर लें ताकि चयनित अभ्यर्थियों को कार्यभार ग्रहण करने में किसी प्रकार की कठिनाई न हो। सत्यापित कर लें कि कौन कौन से विद्यालय सूचीकृत हैं। किसी रिक्त के प्रति कोई वाद न्यायालय में लंबित हो तो उसकी भी सूचना उपलब्ध कराएँ। तो मित्रों, सब मिलाकर ये कि 12 नवंबर को रिजल्ट आने जा रहा है आपके जूनियर शिक्षक भर्ती में, और उससे पहले मित्रों आपके जो भी भर्ती रहती है कोर्ट में ना जाए तो आप लोग कह नहीं सकते हैं। हर एक भर्ती उत्तर प्रदेश में कोर्ट का तरफ जाना जाना होता है। सौ क्वेश्चनों पर आपत्ति की गई है। सौ क्वेश्चनों पर मित्रों आपत्ति आई, सब मिलाकर जितने भी सब्जेक्ट के आपके जूनियर शिक्षक भर्ती में रिजल्ट आई है, आने वाले हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं, ये भी जो भर्ती प्रक्रिया है जूनियर हाई स्कूल की, ये भी भर्ती प्रक्रिया कोर्ट की तरफ जाती हुई दिख रही है। जैसा पीएनपी मित्रों करती है कि हर बार चाहे यूपी टेट कराए चाहे सुपर टेट कराए, कुछ ना कुछ गलती जानबूझकर करते हैं कि जितने भी भर्ती प्रक्रिया हो डिले हों। और साथ में कभी-कभी तो, तो नोटिफिकेशन में कुछ ऐसा ढकेल देते हैं कि अपने आप वो नोटिफिकेशन ही चलकर कोर्ट की तरफ चला जाता है। अब बात करते हैं यूपीएसआई की। मित्रों यूपीएसआई का 12 नवंबर से एग्ज़ाम हो रहा है और 2 दिसंबर तक चलेगा। जिन भी सेंटरों पर किसी अपरिहार्य कारणों से अगर एग्ज़ाम नहीं हो पाता है तो वहाँ पर जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा वो 3 दिसंबर को है। एक रिजर्व डे रखा गया है 3 दिसंबर को। तो आप सभी को फिर से एक बारी शुभकामनाएं आपके अपने चैनल एग्ज़ाम अड्डा फॉर स्टडी के माध्यम से। मित्रों, आपका यूट्यूब पर मित्रों इकलौता ऐसा चैनल है जो आपके युवाओं का जो मुद्दा है सबसे प्रमुखता के साथ आपका अपना चैनल उठाता है। तो मित्रों, आपका भी दायित्व बनता है कि आप लोग अधिक से अधिक सपोर्ट कीजिए अपने चैनल को और इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए जितने भी आप लोगों के एजुकेशन ग्रुप हैं।